नमस्ते मेरे चात्रो, आज हम देखते हैं कक्षा नवी, विशे हिंदी है, पाट दूसरे इकाय में दिखते हैं पाट नव पाट का नाम है मेरे पीता जी, लेका के डॉक्टर हरीवंशराय वच्चन, प्रस्तुत पाट के माध्याम से हरीवंशराय वच्चन अपने पीता के रहन सहन, वेक्ती महत्व, दूडता, स्वभीमान, कर्तव्य निष्टा, आधी गुनों के साथ साथ देश्व समाज में आये परिवर्तों का बड़े प्रबाव ढंग से चित्रत किया हैं, देखते हैं मेरे पीता जी इपाट, प्राइनियर, प्रेश में प्रताप की समय की पाइबंदी, पाइबंदी अने बद्धता, शुद्ध, स्वच्च, लिखावट, सहीज, साप, हिसाप, कीताब, रखने की आ कामी अपनी मेज पर रख लेते हैं, निचल एने स्तीर, विशिष्टत एने विशिष्टा, और दप्तर बन हो जाने के बाद, घंटों बाद, रात देर तक काम में जूटे रते, इस प्रकार में अधिकारियों और सहकामीयों दोनों के प्रति, दोनों के प्रियों बन गए, सहकामीनों याने साथ काम करने वाला, घर से दप्तर चार मील होगा, कुछ काम भी हो सकता है, फासले, फासले याने दूरे के मामले में मेरा अनुमाल हमेशा गलत होता है, जादा की तरव वे पैधल ही आते जाते, शायद पैसे बचाने की गरत से साइकिल ने उन्होंने खर प्रतप की समय एक शुद्ध शुद्ध लिकावट सही साफ ही साफ रखने की आदत निचल मेवर करके उसने जल्दी विशिश्टता दे दिये, अपना काम खत्म कर उन्होंने क्लारकों का पिछडा कर दिया, और यह उजोब प्रकार्ता और अधिकारिया और सहकामनिया दोन गये काला जूता दिला पाईजामा अचकन हो उनके लंबे का इखरे शरे का शरीर पर खुब फप्ती थी और दुबली और दुपली तूपी दूपली याने दोपली वाली तूपी जाडों में मेरी मा के हाथ का बुना उन्हीं गुल्बुन उनके गले में पड़ा रता था दपतर से बाहर के लिए वे दोती बरबंद गले का कोण कोट पहनते थी सीर पर फैल कैप जो उन्दी लों विलायत से आतित थी और काफी मेंगी थी पीता जी ने पीता जी बाहर निकलते तो चाता उनके हाथ में जरूर होता मुसन साफ हो और रात हो तो वे चड़ी लेकर चलते थी पर पतली नहीं अच्छी मोटी मजबुत लंबी लाठी मेरे घर में नहीं थी पर लाठी चलाने की तालीम पीता जी ने भी जरूर कभी जरूर भी लिवोगी मुझे एक बार याद आई हैं शहर में किसी काप किसी कारण हिंदू मुस्लिम दंगा हो गया था पीता जी ने धोती उपर कर ली कुर्ते की बाहे चड़ा ली और अपने पहाडी मोटा डंडा दाहिने का हाथ से कंदे पर समले बाया हां तेजी से हिलाते नंगे पाओ आगे बड़े उन्होंने उनके पाज जाकर कहां मैं लडने नहीं आया हूँ लडने को आता तो मैं अपने साथ और को भी लाता डंडा के वल आत्मरक्षा के लिए साथ है कोई अकेला मुझे चुनोती देगा तो पीछे नहीं होटोंगा मर्द की लड़ाई बराबर की लड़ाई है चार ने मिलकर एक को पीड़ दिया तो क्या बहादुरी दिखाई अकेले सिर्फीरे की बात समझ जा सकती है चार आदमी मिले तो उन्हें कुछ समधारी की बात करने चाहिए इस तरह की लड़ाई तो मैं तो बे समझी की लड़ाई है कही कही किसी से किसी को मारा आपने पूर दूसरी जगह किसी को किसी दूसरी को मार दिया धरम का नाता है तो पास पडोस इंसानित की नाता भी है इंसान मेल से रहने को बना है लड़ाई कितने दिन चलेगी देखो बचो यहां दफ्थर के लिए एक तरह पोशाक अपना ही और जितने दिन दफ्थर गए उसी में एक काला जुता और पाईजामा चटकर उन्हें शरीरपा खुब खुब फपती थी और दुबले भी टोपी थी दुबली और दो पल्ले वाली टोपी थी एक दिन सीर पर फैल कैब जो उन दिनों पिलाएती यानि विदाश से जाती थी विदेशे जाती थी और काफी महेंगी होती थी जो पीता जी है पीता जी बाहर निकलते तो हाथ में जरूर लाते हैं क्योंकि ए जो लंबी का लाठी मेरे घर में नहीं थी और लाठी चलाने की तालिम जो पीता जी ने कभी जरूर भी लेंगे होगी पीता जी ने जो धोती उपर कर ली और कुर्ते के बाहर बाहर चड़ा ली और अपनी पहाड़ी मोटा डंडा दायने हाथ के कंदे पर संभा चार ने मिलकर एक को पीट दिया तो उसमें कोई बहादुरी दिखाई देती है चार आदमी मिले तो उन्हें कुछ समंदर के बात करने चाहिए उसके बाद दो दिन, चार दिन, पांचवे दिन फिर सुलह से रहना होगा 20-30 बार हिंदु मुस्लिम के कट मरने से न हिंदुत्व समापत होगा न इसलाम खत्मा होगा साथ रहना है तो खुब खुबी इसी मिल से रहे एक दूसरे से टकरानी की जरूरत नहीं दूनिया बहुत बड़ी है पिताजी की बाते का बातों का असर हुआ उस दंगे में फिर कोई वर्लात नहीं हुई आगे भी कई बार जब शहर में हिंदू मुसलिम दंगे हुए हमारे मुहल्ले में शांती बनी रही मेरे पिताजी का दैनी जीवन प्राय एक धरे पर चलने वाला निया बद्ध और नेमिती था वे सवेरे तीन बजे उठते और शवचादी से निवरुद्ध होते और ठीक साड़े तीन बजे गंगस्तान के लिए चले जाते पैदल आते गंगाजी घर से तीन चार मेल के फासले पर होगी वे ठीक साड़े चल बजे नहां कर लोडते साथ में एक सुराहे गंगाजर भी दलाते और पुजा पर बैट जाते पुजा के लिए नीचे की नीचे जीने की नीचे के एक छोटी सी कटोरी थी बगल की दीवर में एक आलमारी थी उस पर एक बस्ते में बंदी तो दो पुस्तके रखी थी एक रामचरित मानस और दुसरी गिता पुजा के कोट्री में कोई मूर्ती न थी दीवर से राम कृष्ण शीव गनेश हनुमान सरस्वती लक्ष्मी दुर्गार की शिशे जडी चोटी चोटी तस्वरी लटकी थी पीता जी को बहुत जुखकर उस कोट्री में जाना होता और अव्वे उसमें बैट जाते तो उस बस इतनी ही जगह बश्च्टी की सामने रहे रखकर उस पर पुथियां को लिज्जा सके वे मानस का नवहानिक पाट करते थे यानि प्रति दिन इतना की नव की नव दिन तो मेरे रामायण समापत हो जाए उनकी मानस की पूथि में जो अब तक मेरे पास उन्ने की हाथ के नवाई के निशा लगे रहे, पाट के सरस्वर करते थे, उनकी आवाज सुरीली नहीं थी, गाने गाते मैंने उनको कभी नहीं सुना, पर उसका स्वर साप सप्राम और लएपुर्नत था, और कोटी से निकली उनकी आवाज सारे घर में गुश्टे थे, आवाज की पहली सुरूती, मुझे उननी के मानस पाट के स्वर की है, और जब तक मैं उनके साथ रहा प्रतिदी उनके पास का स्वर मेरे काना में गया, मैं कलपना करता हूँ कि सोरी, सोरी में जन्म के पहले तीन से में ही उनका पाट स्वर सुनना शुरू कर दिया होगा, सारी पूझा की कोटी के सामने दालान के एक सीरे पन बनाए जाती थी, राधा बताया करती थी कि जब मैं बच्चा था, तब चाहे कितना, कितना ही रोता क्यों न, कि क्यों न हो जैसे में ही मेरा कटोला पूझा की कोटी के सामने लाकर डाल दिया जाता था, मैं चुप हो जाता था, जैसे भी पितांजी का मानस पाट सुन रहा हो, मेरी माता तता परिवार के अन्य लोग इसमें मेरे पूर्वजनम के धार्मिक संस्कार की कलपना करते थे, अब मैं ऐसा समझता हूँ, यहां मेरे पिताजी के स्वर की लेटिया लए थी, जो मुझे शान्त कर देती थी, इतना मैं जरूर मानता हूँ कि मैं कि इस इस इश्रमन संस्कारों ने उस समय अद्भूत रूप में मेरे सहायता की होगी, जब मैं गीता को जन गीता का रूप दे रहा था, अउन्दी भाशा में मानस की शोली, मानस की शेली थी, पीता जी मोन रख कर गीता पढ़ने थे, गीता पढ़ते थे शाय चिंदन करने की दुष्टी से, मानस में वहां मानस में बहा करते थे, संस्कुरूत का उन्हे साधारत ग्यान था, मानस में आए संस्कृत अंशो को वे शुद्धता और सुस्पष्टता से पढ़ते थे पर संस्कृत से वह उच्चारन सूख अनुभोता न करते थे जो अउधी से कविता सस्वर पढ़ने का मुझे भी शोक है ब्रच और अधी की कविता में घंटो पढ़ सकता हूँ मानस का तो सस्वर अखंड़ पाट मेंने कही भर किया है पर मानस की बात की और खड़ी बूली की कविता में घंटे भर भी पढ़ो तो मेरी भी मेरी जीब एटनी लगती हूँ उर्दु के साथ यह बात नहीं है खड़ी बोली कविता ने कहते हुवे खेत कोता है मानस की सुक्ष्म शिरावों को अभी कम ही चुआ है वह जीवन से उठी हुवी कम लगती है कोश से उत्री हुवी अधिक कार्णों पर यहां न जाओंगा पिता जी से जी ठीक साड़े आट बजे उठते उस समय तक मेरी माता जी भोजन तयार कर देती में रसवी में पढ़कर रसवी में बैटकर भोजन करते और कपड़े बहन नव बशते बशते दक्तर के लिए रवाना हो जाते किसी किसी दिन ऐसा भी होता कि किसी कारण भोजन समय पर तयार न होता पिता जी को पहुत घुसा आता मां का अपने लगती सैर घुसा निकलना का समय भी उसके पास न होता वे जल्दी जल्दी कपड़े पहनते और बैगर खाये दप्तर के लिए चल पढ़ते अपने 35 वर्ष की नोक्री में वे कहां करते थे एक दिन में दप्तर देर से नहीं पहुंचे मेरी माता जी जल्दी जल्दी पूरिया बनाती और एक दिबे में खाना रखकर मुवले के किसी आदमी से दप्तर बिजवाती और जब एक आदमी मेरे पिता जी को खाना वे खिला कर वापस ना आ आ जाता वे बोजन न करती जब कोई जाने वाला न मिलता तो उनका भी दिन भर तव्वास होता गर की तीन बुडिया राधा मेरी दादी और महारानी की बाते सुनकर को बाते सुनने के उपर में से मिलती मेरी मा न खाती तो में कैसी खाती पर अपनी भूग का घुसा वे तीन बर मा पर उतारती रहती पीता जी की दफ्थर से लोटने का कोई ठीक समय नहीं था नोकडिक की प्रारम भी वर्षों में वे प्राइस देर से लोडते थे आठ नो बज़े इसमें भी अधिक देर से और खाना का कर सो जाते थे बात को जब कुछ जल्दी आने लगे तो खाना खाने से पहले कुछ देर पड़ते ही खाना खाने के बात भी और कभी गुमने निकल जाते सुबह गंगस्थान में आने जाने के आठ मील देन को दपतर आने जाने के आठ मील यानि कुल सोलह मील चल लेने पर भी उनकी जलास रुपता नहीं देखो बच्चो यहां कभी ने कहा है कि जब पीता जी मौंधकर गीता पड़ते हैं उसके चिंता करने एकसे दृष्टी से वो मानस में वहां बहां कते थे मानस में आये हुए जो संस्कूरुज शुद्धता और स्पश्टता से पढ़ते हैं कवीता सवसवार पड़ने से उनका शोख है क्योंकि कवीता में घंटों तक पढ़सकते हैं मानस का तो एक स्वा है अखंड है मैंने कभी भी मानस की बात और खड़ी बोली कि कविता में घंटे भर पड़ू तो जीब ऐसे एटनी लगती हैं पीता जी से ठीक साड़े आन बजे उठते हैं उस समय माता जी का भोजन हो तयार करती हैं वे रसोय में बैट कर भोजन करते और कप्ड़े पहन से नव बचते बचते वो रवाना हो जाते हैं जब कोई जाने वाला ना मिलता तो उनका भी एक दिन उपास होता हैं घर की तीन बुडिया है राधा, मेरी दादी और महारानी की बाते को सुनने मिलती हैं और अपनी भूख का घुसा वे दिन भर मा पर उतारती रहती हैं और राध को भी दो-तीन दिन मिल भूख फिर आने को तयार रहते हैं तभी तो मैं कहता हूँ कि उनने चलने का मर्शता सबसे अच्रद की बात यह थी कि रात को चाहे जितनी देर से सोए ते वी सुबह तीन ही बज़े थी उनका कहना था कि नीन लंबाई नहीं घराए मागती हैं यानि कम घंटों को भी घरी नीन जादा घंट की नहीं हल्दी नीन का का कर देती हैं उनके इस पारमूले के प्रती विश्वास ने मुझसे अपने नीन पर कितना अत्यचर कराया हैं इसे सोच कर कभी कभी मैं कहता हो कि जब मैं मरो तो मुझे साथ आठ दीन तक क्यों ही न पड़े रहने से देना इस संभव की कलपना वर दुखत हैं क्योंकि मुझे अपने जीवित की बहुत सी रातों की नीन पूरी करनी हैं देखो बच्चों लेक कहते हैं कि उन्हें वो चलने का मर्च मिलता था सबसे पहले वो अच्रंग की बात कहते हैं कि उनका कहना था कि नीन नीन लंबाई नहीं गहराई से मांगती हैं उनके उस भारमोले के विश्वास से मुझे अपनी नीन पर कितना भी अत्याचार करवाई जब ओ कहता हैं साथ आट दीन तक हो पड़े रहने से उसकी सम्मावना कलपना सुकत हैं क्योंकि उन्हें अपने जीवन की बातें सारी रात नीन पूरी कर लेती हैं समय की पाबंदी की जू उतकटा था उन्होंने अपनाई थी उनके निभाने के लिए घर के लोगों का सहयों आवशकता उन्हें सेस ओप टाइम वक्त का अंदाजा अंदादेने के लिए पीता जी ने अपनी नोकली के पहले वर्ष में एक आराम खड़ी घड़ी खड़ी और लाकर दालान की तिकोनिया पर रग दी यह घड़ी नहीं थी विक्टोरियन यू की थी और पाइनियर पाइनियर की दफतर में बहुत दिनों से काम में दे रहे थी वहाँ एक कंडम मालकिन तरह निकाल दी गई जो पीता जी ने शाय दो रुपे में ले ली यह घड़ी बेहा शाबित हुई थोड़ी बहुत सपाई की बाद वहाँ चलने लगी चलने लगी तो चलती चली गई सात्वी दिन उसने शाबी देनी पड़ती वह आलाम में बजाती उसके कभी घड़ी साथ के यहां जाने के मुझे याद नहीं तीकोनिया और खाली इसकी कोई तस्व मेरे दिमाग में नहीं मेरे पीता के जीवन पर यह वहाँ चलती रही उनकी मृत्तु को लगबग 30 वर्ष होने आये हैं अब भी वहाँ चल रही है मेरे पास नहीं मेरी बड़ी बहान के लड़के राम चंद्रा फूर्बॉल के अकिल भार्तिय प्रसिद्य के खिला दिये उ जब मैं कभी राम के घर जाता हूँ हीर फीर कर मेरी आख उस गड़ी पर टिकती है हमारे हमारे घर कितने भी जन कितने जनम शरम जनम मरन शादी बयाव भोजन महस्व उसने देखे हैं कितने वर्ष विश्यात अश्रू हास्य वाद विवान कितने क्रोद कलह रोधन गायन श्रम संगर्शक की वहां साक्षी रही है मेरी मां अक्सर कहती थी कि नाम तो एकर आराम गड़ी है पर नई खुद आराम करती है न कि हूँ का आराम करे देते हैं आराम गड़ी नाम ऐसी गड़िया को शायद इसलिए लिया होगा कि ए एक जगह रग दी जाती अलाम से आरा आया तो कोई अचरज की बात नहीं कभी कभी आराम का आ भी चोड़ दिया गया है और ऐसी घड़िया को मैंने लोगों को राम घड़ी भी सुना कहते सुना कहा है